हलो फ्रेंट्स नमस्कार मैं ज़रा स्वागत है आप सभीका क्यों हेल्प मेंग और फिर से फ्रेंट्स अगर आप भी यूजर है एरेटल जीओ या फिर वोड़ा फोन या आइडिया के और आपको प्रावलम आ रहे थी अपने मुबाइल को रिचार्ज करने में तो अभी ATM मसीन से अभी आप डेविट कार्ड से अपने से जो है रिचार्ज कर पाएंगे इस वीडियो में हम आपको पूरा बताने वाले है स्टेप बाई स्टेप कि आप कैसे अपने जो है रिचार्ज कर सकते हैं ATM मसीन पर जाकर अपने जो डेविट कार्ड से पूरा बताने वाले है step by step तो वीडियो को आपको अंतक देखना है और friends अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like जरू करना है चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe जरू कर लिजिए notification बैल को जरूर दबा लिजिए तो चलिए देख लेते हैं किस तरीके से आपको जो है ATM मसीन पर जाकर अपना recharge करना है तो चलिए recharge करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने जो ATM जिससे आप recharge करना चाते हैं वहाँ पर जाना है उस मसीन पर जाना है और आपको अपना card लगा देना है उसके बाद वहाँ पर जो सबसे पहले स्क्रीन पर दिखाई देगा जो है recharge option दिखाई देगा उसको click करना है और select कर लेना है उसके बाद आपको जो mobile number है वो आपको उसमें डाल देना है और जिस mobile number पर आप recharge करना चाते हैं वो वहाँ पर fill कर देना है और उसके बाद enter कर देना है उसके बाद आपको जितना भी amount आपको recharge करना है जितने रुपे का आपको recharge अपने mobile में करना है वो amount डाल देना है और उसके बाद आपको enter कर देना है उसके बाद आपको ATM pin पुछा जाएगा और वहाँ पर आपको ATM pin आपको डाल देना है उसके बाद आपको जो है इंटर कर देना है उसके बाद आपको कुछी देर बाद आपको confirmation message मिल जाएगा और आपका जो recharge है बिलकुँ successful हो जाएगा तो friends ये जो recharge करने का ATM का bank दे रही है वो आपको HDFC, ICIC, SVI, City Bank और कुछी bank को ने अभी तक उपलब्द कराया है लेकिन आने वाले कुछी समय के अंदर आपको ये सभी bank के अंदर लगभग हो जाएगा तो इस तरह है आप अपने ATM से जो अपने mobile है उसे recharge कर पाएंगे तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो like जरूर करें और friends हमारे चैनल से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिए notification बेल को जरूर दबा लिजिए तो मिलते हैं नहीं वीडियो को साथ तब तक के लिए अबस्कार